जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप लोगों का क्लाइमेक्स परिवार में हार्दिक स्वागत है। जैसा कि हम Train पढ़ रहे थे, Train में हम आपको एक क्लास दे चुके हैं और आज हमारी सेकंड क्लास है। अगर आप लोगों ने इसके पहले जो है Train की क्लासें नहीं देखी हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से Train की पहली क्लास यानी फाउंडेशन क्लास ज़रूर देख लें, क्योंकि अगर वो देख लेंगे तभी आपका बेसिक क्लियर होगा और Train आपको समझ में आएगी। आज हमारी सेकेंड क्लास है। हमने कहा था कि हम एक ही फार्मूले से पूरी Train आपको पढ़ा देंगे, तो चलिए स्टार्ट हो जाइए एक ही फार्मूले से पूरी Train पढ़ने के लिए। देखिए, Train आपका जो है प्रत्येक एग्जाम में आता है। जैसे हम बात करें आपका कुछ स्पेशल एग्जाम, जैसे बात करें MP police, MPSI, UPSI, group D, NTPC, इन एग्जामों में क्वेश्चन आपके बहुत सारे आते हैं। स्पेशली mpolice में तीन, चार या पाँच, कभी तीन क्वेश्चन, कभी चार या कभी पाँच क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो आप लोगों को धैर्य बनाए रखना है, हम आपको पूरा Train सिखाने की गारंटी लेते हैं। हम जितने भी सवाल पढ़ा रहे हैं, जिस भी टाइप के पढ़ा रहे हैं, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, लास्ट तक क्लास को देखिएगा और देखिएगा कि आप अगर Train का हमारा पूरा कंप्लीट नोट्स बनाते हैं तो इस जो हम आप पढ़ाने का तरीका है इससे बाहर कंसेप्ट आपके एग्जाम में नहीं जाएंगे। तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम भरपूर तरह से प्रैक्टिस करवाएंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो एक बार आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब चलते हैं अपने टॉपिक पे और। तो देखो, कल हमने आपको साधारण प्रश्न पढ़ा दिया था, आज हम एक आपको हेडिंग पढ़ाने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो हेडिंग क्या होगी समझना है। जब रेलगाड़ी किसी खंभे, किसी खंभे, किसी पेड़, किसी खड़े आदमी या किसी सिग्नल को पार करे तो क्या करना होता है। जैसे आप समझने की कोशिश कीजिएगा, हम समझाने की कोशिश आपको करते हैं। जैसे आपकी कोई Train है, ध्यान से देखिएगा, ये देखिए इस तरीके से कोई आप एक ऑब्जेक्ट बना लीजिए। मान लीजिए हमने ऐसा बना लिया, ये क्या हो गया आपका, इस तरीके से आपने एक ऐसा बना लिया। ये क्या हो सकता है आपका, ये आपका पेड़ भी हो सकता है, ये क्या हो सकता है, पेड़ हो सकता है, ये आपका क्या हो सकता है, कोई भी खंभा हो सकता है, खंभे हो सकते हैं, या क्या हो सकता है आपका सिग्नल बॉक्स हो सकता है, सिग्नल बॉक्स हो सकता है, या क्या हो सकता है, खड़े आदमी हो सकते हैं। आदमी खड़े रहते हैं ना स्टेशन के किनारे। तो देखिए आपको बताते हैं, ये देखो आपको समझने की कोशिश करना है। जब Train किसी ट्री, किसी पोल, किसी सिग्नल बॉक्स या किसी स्टेबल मैन को पार करती है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप देखो लीजिए, जैसे मान लीजिए हमारी क्या है आपकी Train है, तो देखो ये Train ऐसे आएगी तब तो कब पार करेगी, ये देखो आप समझने की कोशिश करिए कि Train की लंबाई बहुत ज़्यादा होती है, खंभे की जो थिकनेस होती है वो बहुत छोटी होती है, मोटाई बहुत कम होती है, खंभे की मोटाई कहाँ होती है? जैसे हम हैं तो हमारी थिकनेस Train की तुलना में कितनी है? नगण्य है, तो इसको हम नेग्लेक्ट मानते हैं। देखो जब यहाँ Train आई इसको पार करने के लिए, देखो पार कर गई क्या? नहीं कर गई। कब पार करी मानी जाएगी? जब ऐसे आएगी, ऐसे आएगी, इस प्रकार से पार करी मानी जाएगी। जब कहाँ तक आ जाएगी आपकी? यहाँ तक। तो समझने की कोशिश आपको करना है कि जब Train कब पार मानी जाएगी, जब यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी तय कर लेगी तो Train क्या हो जाएगी आपकी? पार मानी जाएगी। यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी तय कर लेगी तब Train क्या हो जाएगी? पार मानी जाएगी। ये देखो जब इतनी दूरी तय कर लेगी तभी हमारी Train क्या होगी? पार मानी जाए, मानी जाएगी। यानी इस खंभे को, इस सिग्नल को, इस खड़े आदमी को पार कर गई। तो कहने का मतलब जब ये कोई सिंगल ऑब्जेक्ट को पार करती है तो Train ने कितनी देखो दूरी तय की, तो अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय की। तो आप लोगों को क्या कर लेना है यहाँ पे, D बराबर L बना लेना है, क्योंकि आदमी की कोई थिकनेस नहीं होती है, बहुत थोड़ी होती है जिसको हम जोड़ नहीं सकते हैं। तो आपको क्या हेडिंग बनाना है, जब Train किसी पेड़, किसी खंभे, किसी सिग्नल बॉक्स, किसी खड़े आदमी को पार करे तो D बराबर क्या होगा? L होगा, यानी दूरी Train की लंबाई के क्या होने वाली है? बराबर होने वाली है। तो बस ये आप बना लीजिए, इस चीज़ को आप लोग अपने नोट्स में कॉपी कर लेंगे कि जब Train किसी पेड़, किसी खड़े आदमी की सिग्नल बॉक्स को पार करे तो D बराबर क्या होगा? L होगा। अब चलिए आते हैं अपने फाइनली क्वेश्चनों पे। तो हम आपको सिखाएंगे कि एक ही फार्मूले से कैसे आपका ये चैप्टर क्या होने वाला है, खत्म होने वाला है, और आपको एक एक तरीके से क्वेश्चन सिखाते जाएंगे और आपसे चीज़ें बन जाएंगी। इसके पहले अगर आप लोगों ने कल की क्लास नहीं देखी है तो कल की क्लास जरूर देखिएगा, क्योंकि जब कल की क्लास देखोगे तभी तो आपको पता चलेगा कि बेसिक क्या है। तो ध्यान से देखिएगा, आपको बनाते हैं क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक Train छत्तीस सेकेंड में एक विद्युत पोल को पार कर जाती है, Train की लंबाई ज्ञात कीजिए। और Train की लंबाई ज्ञात करना है मीटर में, और ये क्वेश्चन आया है ssc chsl 2020, यानी कोरोना काल में आया हुआ ये आपका क्वेश्चन है, एकदम नया क्वेश्चन है। अब देखिए आपको क्या करना है, Train की लंबाई निकालना है। Train किसी खंभे को पार करती है, जब हमने कहा है एक ही फार्मूले से Train खत्म हो जाएगा, तो आप देखो फार्मूला क्या है आपका, V बराबर D अपॉन टी। क्या होता है, V बराबर D अपॉन टी, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब देखो आपकी स्पीड दी गई है बहत्तर किलोमीटर पर घंटा, तो यहाँ ध्यान से देखेंगे तो हम यहाँ क्या करा लेंगे, पाँच बटे अठारह का करा लेंगे गुणा, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड में। अब एल डी निकालना है, यानी जब खंभे को पार करे तो डी बराबर क्या होता है, एल होता है। अब देखो यहाँ से जो समय की बात की गई है तो समय कितना दिया गया है, समय दिया गया है छत्तीस सेकेंड। अब ध्यान से देखिएगा तो अठारह दूनी छत्तीस, दो का गुणा कराओ पाँच दूनी दस है, और दस का गुणा सात सौ बीस से कराओ तो Train की लंबाई कितनी आ जाएगी, सात सौ बीस आ जाएगी। जब बहत्तर से गुणा करा देंगे तो Train की लंबाई आपकी कितनी आ जाएगी, 720 मीटर आपकी Train की लंबाई आ जाएगी। एकदम नया क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर डी आपका क्या है, राइट आंसर है। कोई भी Train का क्वेश्चन होगा हम एक ही फार्मूले से खत्म कर देंगे, तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिएगा और लास्ट तक एक एक क्लासें आपको देखना है और इन सारी क्लासों का आप लोगों को नोट्स बनाते चलना है, तो हम आपको लास्ट तक में सब कुछ सिखा देंगे और बहुत बेहतरीन तरीके से आपको Train चलाना सिखा देंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिए, एक रेलगाड़ी 20 मीटर प्रति सेकंड की गति से चल रही है, यदि रेलगाड़ी की लंबाई 540 मीटर है तो एक खंभे को पार करने में कितना समय लेगी? और समय किसमें निकालना है, सेकंड में। ssc gd 2019 यानी जीडी में आया हुआ क्वेश्चन है, इस बार फिर से आने की संभावना है। तो ध्यान से देखिएगा, एक ही फार्मूले से आपका क्या हो जाएगा, ये भी खत्म हो जाएगा। तो फार्मूला बना लीजिए, तो क्या होता है आपका, v बराबर d अपॉन टी। अभी आपको केवल बेसिक सवाल पढ़ाएंगे और जब ये हो जाएंगे तब आपको एडवांस लेवल के सवाल पढ़ाएंगे, यानी Train आपको बहुत लेवल में पढ़ाएंगे। अब देखो यहाँ से Train की लंबाई, Train की चाल कितनी दी गई है, 20 मीटर पर सेकेंड। ये तो मीटर पर सेकेंड में, इसमें को बदलने की जरूरत नहीं है। अब देखो यहाँ से रेलगाड़ी की लंबाई दी गई है 540 और आपसे कहा है कितने समय में पार कर लेगी, तो देखो समय सेकेंड में निकालना है तो चाल मीटर पर सेकेंड में, दूरी मीटर में होनी चाहिए। तो देखो यहाँ से जीरो से जीरो आप काट दोगे, दो का भाग आप चौवन में दोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपको 27 सेकेंड। कितना आ जाएगा, 27 सेकेंड। यानी Train उस खंभे को पार करने में कितने सेकेंड का समय लेगी, 27 सेकेंड का समय लेगी। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या है, राइट आंसर है। ये ssc gd में आपका आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए आपको एकदम नए क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करवाते हैं। इतने अच्छे नए क्वेश्चन आपको किसी एग्जाम में नहीं मिलेंगे। ध्यान से देखिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या कह रहा है, 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक पोल को 12 सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करें। आरआरबी जेई 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका आरआरबी जेई में आया है और चाल पूछा है किलोमीटर पर घंटे में। तो देखो समझने की कोशिश करना है, फिर से वही क्वेश्चन, आपका चाल बराबर फार्मूला होता है, एक ही फार्मूले से Train खत्म करना है, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ध्यान से देखिए कि हमको Train की लंबाई के बराबर ही दूरी तय करेगी, क्योंकि खंभे को पार करती है ना, तो 120 हो जाएगा और पार करने में समय ले रहा है 12 सेकंड का। तो ये देखो यहाँ से आपकी हो जाएगी चाल, तो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब चूंकि हमको किलोमीटर पर घंटे में बनाना है तो हमने आपको कल की क्लास में सिखाया हुआ है कि अगर आपको किलोमीटर पर घंटे में कन्वर्ट करना होता है तो क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच का गुणा करा देते हैं। अब देखो 12 से ये कट जाएगा 10 बार में, और 10 में आप 5 का भाग दोगे 2 बार जाएगा, और 18 का 2 से गुणा करा देंगे तो ये आ जाएगा आपका 36 किलोमीटर प्रति घंटा। कितना आ जाएगा? 36 किलोमीटर प्रति घंटा आपका राइट आंसर आ जाएगा। अब देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए आप लोग प्रत्येक क्वेश्चन का छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, हम साइड में हो जाया करेंगे, आप लोग बता दिया करिए और आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहा करिए और चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। अब देखिएगा इसके बाद आपको अगला क्वेश्चन बताते हैं और समझाने की कोशिश करते हैं। तो ध्यान से देखिए, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आया हुआ है, क्या कह रहा है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाली एक रेलगाड़ी एक पोल को 9 सेकंड में पार करती है। Train की लंबाई कितनी है और लंबाई निकालना है मीटर में, और क्वेश्चन आया है आरआरबी जेई 2019 में, एकदम नया लेटेस्ट क्वेश्चन आपका आया हुआ है। अब देखो एक ही फार्मूले से आपका खत्म होगा, तो फार्मूला क्या होता है, v बराबर d अपॉन टी। फार्मूला क्या होता है, v बराबर d अपॉन टी। तो यहाँ से देखो चाल कितनी दी गई है, 60 किलोमीटर पर घंटा, तो ये हो जाएगा 60 किलोमीटर पर घंटा। इसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करा देंगे, पाँच बटे अठारह का क्या कराने वाले हैं, गुणा करा देंगे बराबर। अब देखो यहाँ से निकालना है क्या, दूरी आपको निकालना है। दूरी क्योंकि Train खंभे को पार करती है, दूरी उसकी लंबाई के बराबर होगी और पार करने में 9 सेकेंड का समय लेती है। देखो 9 सेकेंड तो 9 रख लिया। अब देखो 9 दूनी 18 और 2 का भाग दिया तो आ जाएगा 30 और 5 का 3 से गुणा कराएंगे तो आ जाएगा 15, यानी Train की लंबाई कितनी हो जाएगी, 150 मीटर। कितनी हो जाएगी, 150 मीटर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। अब देखिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, सही है। देखिए एमपी पुलिस में आपके हम बताएं तो Train के बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बस आप हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहिएगा और आप डेली क्लासें देखा करें ताकि जो है कोई भी एग्जाम हो सारे क्वेश्चन इजी आते हैं, बस आपको पूरी तरीके से और पूरा पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिए, 100 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को कितने समय में पार करेगी यदि उसकी चाल 144 किलोमीटर प्रति घंटा है। आरआरबी जेई 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब देखो यहां से समझने की कोशिश करना है, समय निकालना है सेकंड में, तो फार्मूला तो एक ही पढ़ा है ना, क्या पढ़ा है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब देखो जो आपकी स्पीड है वो दी गई है 144 किलोमीटर पर घंटा, तो यहाँ क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का हम करा देंगे गुणा, तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड में। अब ध्यान से देखिए दूरी यानी Train की लंबाई, क्योंकि Train खंभे को पार कर रही है ना तो अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करेगी, 100 मीटर। समय निकालना है तो ये देखो समय मान रख दिया टी। अब देखो अब देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, आप गुणा करा देंगे तो देखो 18 से काट दो, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, तो आठ बार में कट जाएगा और आठ का पाँच से गुणा करा देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, चालीस हो जाएगा, चालीस बराबर सौ बटा टी हो जाएगा। तो देखो एक जीरो से एक जीरो आपने काट दिया। अब देखिए यहाँ से आप काट दोगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, पाँच आएगा, पाँच में दो का भाग देंगे तो आ जाएगा दो दशमलव पाँच सेकेंड। कितना आ जाएगा, दो दशमलव पाँच, टू पॉइंट फाइव सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान से देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए नोट कर लीजिए और आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस क्वेश्चन का। ले लिया सब लोगों ने, रफ करते हैं और आगे बढ़ते हैं अपने अगले लक्ष्य की ओर। आपको काफ़ी सारे क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करवाते हैं। आप लोग पहले क्या करिए, स्क्रीनशॉट लेते जाइए और बाद में इन क्वेश्चनों को नोट करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आया, ध्यान से देखिए। एक रेलगाड़ी छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है, यदि यह छत्तीस सेकंड में एक खंभे को पार करती है तो रेलगाड़ी की लंबाई है। ssc सीपीयू में आया हुआ क्वेश्चन है। किस एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है? ssc सीपीयू 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। सेंट्रल पुलिस ऑफिसर, आप लोग ssc में अगर सीपीयू की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग अच्छे तरीके से मेहनत करिए। एक सीपीयू यानी सेंट्रल पुलिस ऑफिसर, यानी कोई भी सेंट्रल की जो भी, जैसे बात करें CRPF, CISF, sorry CRPF गलत कह दिया, वो Railway में ऐसा ही अलग होता है, जैसे सीआईएसएफ, बीएसएफ, जो भी आपका दिल्ली पुलिस, जो भी इनका एसआई बनता है वो सीपीयू के थ्रू बनता है। इसका मतलब होता है सेंट्रल पुलिस ऑफिसर। इसकी जो आपकी वैल्यू होती है वो एक एसपी के बराबर होती है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, मैथ सीखते रहिए, क्योंकि मैथ और इंग्लिश से ही आपका ssc निकलता है। चलिए तो ध्यान से देख लिया क्वेश्चन आपने। अब रेलगाड़ी की लंबाई को निकालना है तो एक ही फार्मूले से खत्म करना है। तो यहाँ से देखो फार्मूला हो जाएगा v बराबर d अपॉन टी। क्या होता है? V बराबर d अपॉन टी होता है। अब देखो चाल कितनी दी गई है, छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। इसको तुरंत क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से गुणा करा देंगे तो कन्वर्ट हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड में। अब देखो यहाँ से लंबाई निकालना है, कितने सेकंड में पार करती है, तो लंबाई निकालना छत्तीस सेकंड में पार करती है, तो हो जाएगा छत्तीस। अब देखिए ध्यान से, 18 से 36 काट देंगे, दो बार में कट जाएगा, और दो का पाँच से गुणा करा देंगे 10 हो जाएगा, और 10 का 76 से गुणा करा देंगे तो ये हो जाएगा 760। कितना हो जाएगा, 760 मीटर आपका क्या होने वाला है, राइट आंसर होने वाला है। ध्यान से देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। चलिए आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वन लाइन क्वेश्चन को सीखने की प्रैक्टिस करिए। हम आपको भरपूर तरीके से सिखाते हैं। आज जो है अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको नोट्स में कॉपी कर लेना है और डेली हमारे साथ पढ़ा करिए राइट टाइम पर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा।
75 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से किसी टेलीग्राफ के खंभे को पार करने में कितना समय लेगी? और समय निकालना है सेकंड में। ssc आपका 2015 और 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब देखिए एक ही फार्मूले से आपका खत्म हो जाएगा, तो यहाँ से देखना है तो v बराबर क्या होता है, d अपॉन टी। फार्मूला तो एक ही पड़ा है और टेलीग्राफ खंभे को पार करेगी तो d के स्थान पर L रख लेंगे। अब देखो यहाँ से Train की चाल दी गई है कितनी, 60 किलोमीटर पर घंटा, तो यहाँ से क्या करेंगे पाँच बटे अठारह का करा लेंगे गुणा। अब देखो दूरी यानी लंबाई कितनी है, 75 मीटर लंबी एक Train है, तो ये 75 मीटर लंबी है। समय निकालना है, इस समय को मान लिया टी। अब देखो यहाँ से क्या करो, 15 से काट दो तो 15 चौको 60 हो जाएगा और 15 पना 75 हो जाएगा। अब देखो अब तो कट नहीं रहा तो यहाँ से काट दो, दो दूनी चार हो जाएगा और नौ दूनी आपका 18 हो जाएगा। और इस 5 से 5 काट दो, दो का भाग आप 9 में दोगे तो कितना आ जाएगा, 4.5, यानी 4.5 सेकेंड आपका क्या होने वाला है, राइट आंसर होने वाला है। कितना, 4.5 सेकेंड आपका राइट आंसर होने वाला है। चलिए ध्यान से देखिए तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए नोट कर लिया ना आप लोगों ने, नोट कर लेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको चीज़ें बहुत अच्छी समझ में आ रही होंगी और आप climax academy की लाइव क्लासों को ज़रूर देख रहे होंगे और अपने मित्रों को और अपने यार दोस्तों को इस चैनल के बारे में ज़रूर बता रहे होंगे, क्योंकि जब आप बताओगे तब हमारा परिवार थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। और आपको हम बताते हुए बहुत ही आज हमें खुशी हो रही है कि हमारा जो climax परिवार है ये काफ़ी बड़ा हो रहा है और हमारे सब्सक्राइबर आप लोगों की वजह से डेली बहुत स्पीड से बढ़ रहे हैं। अगर हम लोग इसी स्पीड से काम करते रहे और इसी स्पीड से आगे बढ़ते रहे और आप लोग मेहनत करते रहे, हम लोग मेहनत करते रहे, तो समय नज़दीक आएगा कि आप अपनी ऊंचाइयों तक, आप अपने लक्ष्य को हासिल कर लेंगे और climax academy ने जो सपना देखा था उस सपने को भी बहुत जल्द वो हासिल कर लेगा। जो हमने सपना देखा हुआ था अपना शुरुआत में, उस सपने की ओर हम अग्रसर हो रहे हैं और हम लोग दिन रात मेहनत करते हैं कि अपने climax academy को शिखर तक ले जाने की कोशिश रहती है। तो climax का मतलब ही होता है सबसे ऊंचा, तो आप लोग भी climax बनने की कोशिश कीजिए और दिन रात एक कर दीजिए, बहुत अच्छे तरीके से पढ़िए, क्योंकि देखिए बिना मेहनत का कोई सफल नहीं होता है। आप लोग हमसे सीखिए, हम लोग आपके साथ हैं, कितनी मेहनत करते हैं, आप लोग भी हमारे साथ मेहनत कीजिए और इन किताबों को इतना पढ़िए, इतना पढ़िए, क्योंकि किताबें ही हैं जिसको पढ़ के हम योग्य बन सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, क्योंकि मुंह चलाने वालों की दुनिया में कमी नहीं है। बस आपको क्या करना है, किसी से किसी प्रकार की कोई फालतू मैटर नहीं बनाना है, कोई फालतू बातें नहीं करना है। जो लड़ाई है, जो प्रेम है, वो किताबों से करना है, तभी आपको सफलता मिलेगी। एक एक क्वेश्चन से, एक एक पेज से लड़ाई करना है, तभी आप सफल होंगे। आप लोग हमारी बात से सहमत होंगे और आप ऊंचाइयों पर ऊंचाइयों की ओर जाएंगे, ये हम भगवान से दुआ करेंगे। बस आपको मेहनत हमारे साथ करना होगा और घर में बैठ के अपने मम्मी पापा को देख के कि कैसे ये लोग मेहनत करते हैं और हमारे जो उन्होंने सपने देखते हैं कि हमारा लड़का या लड़की पढ़ने के लिए आए हुए हैं और मेहनत करते हैं, तो उनको कुछ ना कुछ उम्मीदें निकलती हैं। उन उम्मीदों पे आपको अग्रसर होना है और आगे की ओर बढ़ना है। चलिए तो हम फालतू बातें ना करते हुए, समय को ज़्यादा बर्बाद ना करते हुए आपको सिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक 600 मीटर लंबी रेलगाड़ी, एक 600 मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है। Railway लाइन के पास खड़े एक आदमी को पार करने में इसे कितना समय लगेगा? ये आपका ssc फेज 8, ये आपका क्वेश्चन 2020 बीस में आया हुआ है, समझ रहे हो ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। ये कोरोना काल के बाद में जो ssc का एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन आपका आया हुआ था। तो देखो आपको समय निकालना है सेकंड में, तो फार्मूला तो हमने एक ही पढ़ा है। कौन सा फार्मूला पढ़ा है? V बराबर डी अपॉन टी। कौन सा फार्मूला पढ़ा है? V बराबर डी अपॉन टी। तो देखो यहाँ से चाल दी गई है आपको 30 किलोमीटर पर घंटा, तो यहाँ से देखो क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से करा देंगे गुणा। अब देखिए यहाँ से दूरी आपको यानी Train की लंबाई दी गई है 600 मीटर, समय निकालना है ना, तो समय आप सेकंड में आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखो यहाँ से क्या करोगे आप, एक जीरो से एक जीरो कटा दोगे, काट दोगे। अब देखो 3 से काट दो ये कट जाएगा आपका 6 बार में, और 5 से काट दो तो ये कट जाएगा आपका 12 बार में, और 12 पंचे साठ और 12 छंग बहत्तर, यानी कितना आ जाएगा 72 सेकेंड आपका राइट आंसर आ जाएगा। 72 सेकेंड आपका राइट आंसर आ जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर डी क्या है आपका, सही है। तो चलिए इस प्रकार से आपको जो हमने वन लाइन क्वेश्चन पढ़ाए हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे, ऐसी हम आपसे उम्मीद और आशा करते हैं। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपसे बन जाएगा और ये कंसेप्ट माइंड में आपके कूट कूट कर भर गया कि जब रेलगाड़ी किसी खंभे, किसी पेड़, किसी चट्टान, किसी खड़े आदमी या किसी सिग्नल बॉक्स को पार करेगी तो चूंकि वो Train की तुलना में बहुत छोटा होता है तो दूरी के स्थान पर Train की लंबाई को बना देंगे। ये कंसेप्ट अगर आपके माइंड में बैठ गया है तो हम आगे बढ़ते हैं और आपको चीज़ें और अच्छे तरीके से सिखाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए अब आपको क्या करना है, अगली हेडिंग बना लेना है, जब रेलगाड़ी किसी पुल, प्लेटफॉर्म या सुरंग को पार करे। समझने की कोशिश आपको करना है। फिर से ये नया कंसेप्ट नहीं है, थोड़ा सा अच्छा है, हम आपको सिखाने की कोशिश करेंगे।
देखिए जैसे आप मान लीजिए इस प्रकार से आप मान सकते हो, क्योंकि देखिए अब यहाँ पे मैं आप कहो कि सर बोर्ड पे आप Train चला के बताओ, तो अब Train चलाना तो हम Train चला लेंगे, मगर अब बोर्ड पे Train चलाना सिखाना थोड़ा सा कठिन है, क्योंकि Train आपकी पटरियों में सिखाई जाएगी। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए, Train भी आप चलाओगे। जैसे ये मान लीजिए ये आपका क्या हो गया, देखो प्लेटफॉर्म हो गया। इसको आप क्या कह सकते हैं, इसको आप कह सकते हो कि सर ये प्लेटफॉर्म, क्योंकि प्लेटफॉर्म भी बहुत लंबा होता है, ये हो गया आपका प्लेटफॉर्म। ये देखो प्लेटफॉर्म हो गया। या इतना ही लंबा आपका क्या होता है, पुल होता है, इसे हम लोग ब्रिज कहते हैं। और बहुत लंबाई का हमारा क्या होता है, सुरंग होती है, सुरंग होती है, या Train भी इतनी ही लंबी होती है। देखिए ये आप लोग अंदाज़ा लग गया कि क्या सुरंग आपकी छोटी होती है, क्या प्लेटफॉर्म छोटा होता है, क्या पुल छोटा होता है, क्या नहीं होता। तो देखिए यहाँ से क्या कंसेप्ट बनेगा, ये हम Train चलाना सिखा, देखो ये लाई हम Train, देखो हमारी Train आ रही है, कैसे आएगी Train, आवाज़ करते हुए धुपुक धुपुक आती है ना, देखो यहाँ से झपक झपक आपकी Train चल रही है, चल रही है, देखो पार कर गई क्या, नहीं, देखो अभी पार कर गई क्या, नहीं, अभी तो प्लेटफॉर्म पर ही चल रही है। पार कर गई क्या, नहीं नहीं, देखो पार करने वाली है, पार कर गई क्या, नहीं सर अभी तो प्लेटफॉर्म पर ही खड़ी है Train. ये देखो क्या कर गई, पार कर गई। तो Train हमारी आते हुए पार कर गई है, आप लोगों की Train छूट गई Train स्टेशन से, अब आपको नहीं रुकेगी और नहीं मिलेगी। ये देखो, ये देखो Train आपकी Railway स्टेशन को क्या कर चुकी है, पार कर चुकी है। तो यहाँ से आपको समझने वाला पॉइंट ये था प्यारे स्टूडेंट, समझिएगा चीज़ों को, कि Train जब किसी प्लेटफॉर्म, पुल या सुरंग को पार करेगी तो यहाँ से चलना स्टार्ट हुई थी और कहाँ तक दूरी तय की है Train ने, यहाँ तक दूरी तय की है, यहाँ तक दूरी तय की है। इसका कहने का मतलब है कि Train ने अपनी लंबाई को भी पार किया है, तो Train की लंबाई को एल मान लें, और ये कोई आपका ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का मतलब प्लेटफॉर्म है, पुल है, सुरंग है, उसकी लंबाई को भी पार किया है। मतलब वहां भी था कि आदमी को भी पार किया था, मगर आदमी Train की तुलना बहुत छोटा होता है तो आदमी को नहीं जोड़ा जा सकता था। तो अब देखो यहाँ पे Train ने कितनी दूरी तय की है, तो Train ने दूरी तय की है एक्स प्लस एल। अब कहोगे एक्स क्या है, तो एक्स आपका सुरंग, पुल या प्लेटफॉर्म है, एल क्या है, Train की लंबाई है। तो आपको ये कंसेप्ट और ये हेडिंग बना लेना है कि जब रेलगाड़ी किसी खंभे की, सॉरी, जब रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म, पुल या सुरंग को पार करे तो डी बराबर क्या हो जाएगा आपका, एल प्लस एक्स हो जाएगा। यानी दूरी किसके बराबर तय होगी? Train की लंबाई के बराबर और इन ऑब्जेक्ट के बराबर। हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारी इस बात से, इस छोटे से कंसेप्ट से संतुष्ट होंगे और आप चीज़ें सीख रहे होंगे। चलिए इसको हम रफ करते हैं और आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका और बता सकते हैं कि जो है क्लाइमैक्स एकेडमी के मैथ के सर tridev सर ने आपको जो है Train चलाना सिखाया है और क्या कंसेप्ट बताया है, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपने स्टेटस के माध्यम से बता सकते हैं लोगों को कि Train ऐसे चलाई जाती है और आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे और अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देंगे और तुरंत का तुरंत लगा देंगे ताकि हम देखेंगे कितने लोग Train चलाना सीख रहे हैं। चलिए बताइए कैसी लग रही है क्लास। अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो आप लोग एक बार लाइक जरूर कर दिया करो। जितने भी लोग देखते हैं तो लाइक का बटन जरूर दबा दिया करो ताकि हमको पता चलेगा कि इतने लोग देखने के बाद कितने लाइक कर रहे हैं, क्योंकि लाइक और शेयर से ही तो हमारा परिवार जिस स्पीड से आप लोग बढ़ा रहे हैं, बड़ी खुशी हो रही है। और आप लोग देखते जाइए कितने जल्दी हम लोग आगे की ओर जाते हैं, बस आपके सहयोग की ज़रूरत है। तो बस आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया ना, आगे बढ़ते हैं और सिखाते हैं आपको नया कंसेप्ट। आप हमारी क्लासों को बार-बार देखिए, देखिए आपको प्रत्येक चैप्टर बहुत अच्छा सिखाने की गारंटी थी। आप लोग बस हमारे साथ जुड़े रहिएगा और बहुत सारे क्वेश्चन आपको सिखाएंगे। चलिए तो इसमें आपके जो है टाइप फर्स्ट क्या पहला क्वेश्चन लिखिएगा। इसमें आपके काफ़ी सारे टाइप भी बनेंगे, क्वेश्चन भी बनेगा। तो टाइप फर्स्ट में पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, 350 मीटर लंबी रेलगाड़ी 250 मीटर लंबे पुल को 20 सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में क्या है? ssc chsl 2020 यानी कोरोना काल में आया हुआ पिछले साल का क्वेश्चन है। इसको तो छोड़ेंगे ही नहीं क्योंकि ये क्वेश्चन कोरोना में आया था और कोरोना में आई हुई हर एक चीज़ को हम तोड़ के ही मानेंगे। चलिए ध्यान से देखिए तो क्या आएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो हमने जो कंसेप्ट बताया था, क्या बताया था? फार्मूला तो एक ही पढ़ाया है, एक ही फार्मूले से आप Train चला लेंगे, v बराबर d अपॉन टी। अब देखो आपको स्पीड निकालना है। अब दूरी में क्या करेंगे, कहा है क्वेश्चन को 350 मीटर लंबी रेलगाड़ी 250 मीटर लंबे पुल को जब पुल को पार करेगी तो इसका मतलब यह है कि दोनों की लंबाई को जोड़ देंगे। तो यहां से क्या हो जाएगा, 350 और प्लस 250, 350 प्लस 250 और पार करने में जो समय लग रहा है वो समय लग रहा है 20 सेकेंड का। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे कि 3 और 2 5 और 5 और 1 6, यानी 600 बटे बीस हो जाएगा। अब देखो यहाँ से क्या है, Train की लंबाई मीटर में है, समय दिया गया है सेकंड में, और चाल निकालना है किलोमीटर प्रति घंटे में। तो यहाँ से देखो कि किलोमीटर प्रति घंटे में बनाना है तो आपको अठारह बटे पाँच का गुणा कराना पड़ेगा। तो यहाँ से देखो जीरो से जीरो आपका कट जाएगा, पाँच दूनी दस से एक जीरो आपका और कट जाएगा, अठारह पंचे नब्बे और अठारह छक्का एक सौ आठ, यानी जो आपकी Train की स्पीड आ जाएगी 108 किलोमीटर प्रति घंटा आपकी क्या आ जाएगी, स्पीड आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, 108 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, सही है। चलिए आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए और इन नए नए क्वेश्चनों को पढ़ने का कंसेप्ट आपको हम सिखाते हैं कि नए नए क्वेश्चन आपके एग्जाम में कैसे पढ़ाते हैं और कैसे क्वेश्चन एकदम नया क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आया हुआ है वही क्वेश्चन आपको हम पढ़ा रहे हैं। आपको ऐसे क्वेश्चन अभी तक किसी बुकों में नहीं मिलेंगे और छोटे-छोटे क्वेश्चन आपके ये एग्जाम में आने की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, 360 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। 104 140 मीटर लंबे पुल को यह कितने सेकंड में पार करेगी? RRB JE railway requirement board JE यानी जूनियर इंजीनियर 2019 में आया हुआ आपका क्वेश्चन है। चलिए ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से आप फार्मूला तो एक ही बनाए हो, क्या फार्मूला है आपका, V बराबर D upon T। Formula आपका एक ही है, V बराबर D अपॉन T। तो यहाँ से देखो Train की चाल दी गई है 45 किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहाँ से क्या करेंगे आप पाँच बटे अठारह का गुणा करा लोगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा मीटर पर सेकंड में। अब देखो Train की लंबाई कितनी है, 360 मीटर लंबी एक Train है और देखो ये किसको पार करती है, 140 मीटर लंबे पुल को। समय निकालना है यानी टी का मान आपको निकालना है, तो यहाँ से देखो टी का मान आप आसानी से निकाल लोगे। तो यहाँ पे देखो रख लेंगे 45 गुणा पाँच और बटा हो जाएगा आपका 18 और यहाँ आप जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा आपका 500, कितना हो जाएगा 500। समय निकालना है तो आप टी देखो निकाल लोगे। अब देखो यहाँ से आप क्या करोगे, आप काट दीजिए, कैसे काट दो आप, 9 से, तो 9 दूनी 18 और 9 पना 45, तो 5 गुणा पाँच पच्चीस होगा, 25 दूनी पचास बीस होगा और 20 गुणा दो कितना हो जाएगा 40। यानी पार करने में जो समय लगेगा वो कितने सेकंड का समय लगेगा, 40 सेकंड का समय लगेगा। कितना समय लगेगा, 40 सेकंड का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए और आगे बढ़ते हैं अपने नए कंसेप्ट की ओर और, आपको और सिखाते हैं Train का नया क्वेश्चन, एकदम नया क्वेश्चन आपको सिखाते हैं, तो ध्यान से देखिए आपके स्क्रीन पर आया हुआ एकदम नया क्वेश्चन। प्लेटफॉर्म की लंबाई रेलगाड़ी की लंबाई की दोगुनी है। रेलगाड़ी की गति 144 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को 30 सेकंड में पार करती है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है? ssc gd 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब बताइए, ssc gd के क्वेश्चन आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़े थे, हम आपको बताते हैं एक ही फार्मूले से आपका ये खत्म हो जाएगा। फार्मूला क्या होता है आपका? V बराबर D अपॉन टी। अब देखिए आपसे कुछ कहा हुआ है, कहा है कि प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है, यानी देखिए प्लेटफॉर्म है जो आपका, समझने की कोशिश कीजिएगा, जो आपका प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म की लंबाई रेलगाड़ी की लंबाई से क्या है, दोगुनी है। यही तो क्वेश्चन में बोला हुआ है कि प्लेटफॉर्म की लंबाई, प्लेटफॉर्म की लंबाई रेलगाड़ी की लंबाई की दुगुनी है। अगर रेलगाड़ी की लंबाई को हम x मान लिए तो प्लेटफॉर्म की लंबाई बताओ कितनी हो जाएगी, तो ये कितनी हो जाएगी, दो एक्स हो जाएगी। जस्ट क्या हो जाएगी, दोगुनी हो जाएगी। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन में कहा है रेलगाड़ी की चाल 144 किलोमीटर पर घंटा है, तो ये देखो आपको दिया गया 144, तो यहाँ से क्या करोगे आप पाँच बटे अठारह का करा लोगे गुणा, और दूरी में क्या करते हैं दोनों की लंबाई को जोड़ देते हैं। तो देखो रेलगाड़ी की लंबाई x है, प्लेटफॉर्म की लंबाई दो एक्स है, और पार करने में जो समय लगा है वो समय आपके सवाल में दिया गया है कितना, 30 सेकंड में पार करते हैं, देखो हो जाएगा 30। अब देखो 18 से काट देंगे तो 8 बार में कट जाएगा, अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, आठ पंचे चालीस, चालीस आ जाएगा, और चालीस तिया एक सौ बीस यानी आपका हो जाएगा 1200, और यहाँ एक्स प्लस दो एक्स कितना हो जाएगा, तीन एक्स, तो तीन चौको बारह, एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा 400। अब देखो अगर रेलगाड़ी की लंबाई पूछे तो 400 और प्लेटफॉर्म की लंबाई पूछे तो 800, तो क्या पूछा है आपसे, प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है, तो दो एक्स है ना, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई हो जाएगी चार दूनी आठ सौ। तो प्लेटफॉर्म की लंबाई आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है, तो ये हो जाएगा 400 और गुणा कितना दो, यानी प्लेटफॉर्म की लंबाई आपकी हो जाएगी 800 मीटर। कितनी हो जाएगी, 800 मीटर आपकी हो जाएगी। चलिए आप लोग इस क्वेश्चन को जो है नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बताइए कैसा लगा आपका ये क्वेश्चन। ssc gd में आया हुआ क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले लिया ना। चलिए ध्यान से देखते हैं, अब बताते हैं आपको अगला क्वेश्चन और सिखाते हैं आपको नए नए कंसेप्ट। और आप लोग क्लाइमेक्स एकेडमी के साथ जुड़े रहिए। देखिए आपको सारी क्लासें मिल रही हैं और बहुत जल्द आपको और भी क्लासें मिलने लगेंगी और बहुत जल्द आपको सारी क्लासें मिलने लगेगी। जब तक आपकी ऑफलाइन क्लासें हम लोग नहीं ओपन कर रहे हैं तो ऑनलाइन पढ़ाएंगे और ऑफलाइन जब खुल जाएंगी तो आपको क्लाइमैक्स एकेडमी का सबसे बड़ा जो बेनिफिट मिलेगा कि ऑफलाइन क्लास में आप पढ़ोगे और शाम को आपको छः बजे से और अभी तो ग्यारह बजे तक क्लास चलती है, फिर जब ऑफलाइन खुल जाएंगी तो शाम को छः से और बारह तक डेली आपको छः घंटे लाइव क्लासों के माध्यम से पढ़ाया जाएगा, यूट्यूब के माध्यम से पढ़ाया जाएगा। और ऑफलाइन आप पढ़ोगे तो उसका बेनिफिट अलग मिलेगा, क्योंकि हमारा उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है, आपका उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ पढ़ना होना चाहिए। इसीलिए क्लाइमैक्स एकेडमी का पार्ट बने और आप लोग मेहनत करें और इस मेहनत के साथ अपनी ऊंचाइयों को, अपनी बुलंदियों को और अपने लक्ष्य को हासिल करने का जो आपने सपना देखा है उस सपने को साकार करने के लिए दिन और रात एक कर दीजिए, क्योंकि बहुत जल्द आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं और बहुत जल्द जो आपने सपने देखे थे उसको पूरा करने का मौका मिलने वाला है। तो आप लोग जो है अभी से मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए और प्रत्येक सब्जेक्ट पर पूरा पूरा फोकस करें और अपने कमियों को देखिए कि हम में क्या कमी है और उस कमी को सुधार करने के लिए आप लोग दिन और रात एक कर दीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 10 सेकंड में 100 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को पार करती है, इसकी चाल ज्ञात कीजिए। आरआरबी जेई 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है। इसकी चाल, किसकी चाल? हमारी चाल नहीं, ट्रेन की चाल आपको निकालना है। तो देखो यहाँ से एक ही फार्मूले से जो हमने बताया था उसी फार्मूले का यूज करना है। तो फार्मूला क्या बन जाएगा, v बराबर d अपॉन टी। फार्मूला बन जाएगा आपका v बराबर d अपॉन टी। तो यहाँ से देखोगे एक सौ, अब देखो आपकी चाल निकालना है, अब दूरी में क्या करेंगे, दोनों की लंबाई को जोड़ देंगे तो 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी, यहाँ से देखो प्लस 100 मीटर लंबा है और पार करने में जो समय लगता है वो कितने सेकंड का समय लगता है, 10 सेकंड का। अब देखो ये आ जाएगा आपका v बराबर 220 बटा दस। ये आपकी चाल किस में आ गई, मीटर पर सेकंड में, और आपको चाल निकालना है प्यारे स्टूडेंट किलोमीटर पर घंटे में। तो यहाँ से क्या करना होगा, आपको अठारह बटे पाँच का गुणा करा देना होगा, निकल आएगा तो एक जीरो से एक जीरो कटा देंगे। अब देखो यहाँ से स्पीड निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा अठारह दूनी छत्तीस का छः, हासिल लगा तीन, अठारह दूनी छत्तीस और तीन उनतालीस, कितना तीन सौ छियानवे बटा कितना पाँच। तो यहाँ से देखो काट दो तो ये आएगा पनावठी चालीस तो ज़्यादा हो जाएगा तो पाँच सता पैंतीस आएगा, चार बचेगा पनम पैंतालीस, फिर कितना आएगा एक आया तो पाँच दूनी दस, तो ये आ जाएगा seventy nine point two kilometre per hour आपका राइट आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा seventy nine point two kilometre per hour, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, सही है। कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। चलिए पर जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए और बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जल्दी जल्दी आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया ना। आपको देखिए पूरी Train एक ही फार्मूले से, कोई दूसरा फार्मूला नहीं लगाना पड़ेगा। और देखिएगा आपको कितने सारे क्वेश्चन पढ़ाते हैं Train में, आपको बहुत मजा आने वाली है, क्योंकि ये आपका Train हम बहुत हाई लेवल में पढ़ाएंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन धीरे धीरे आपको ले चलेंगे अपने अच्छे अच्छे क्वेश्चनों की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ध्यान से देखिए। बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी को 132 मीटर लंबा पुल को पार करने में कितना समय लगेगा? और समय निकालना है सेकंड में। आरआरबी जेई 2019 में आया हुआ आपका क्वेश्चन है। अब देखिए क्वेश्चन आपको समझाते हैं एक ही फार्मूले से। तो फार्मूला देखो बना लीजिए, तो फार्मूला क्या बनाओगे? V बराबर D अपॉन टी। फार्मूला बनाओगे V upon V is equal to D upon T. बहुत सारे स्टूडेंट हमारे Train सीख रहे हैं और जल्दी जल्दी क्वेश्चन का आंसर बता रहे हैं। अब देखिए चाल कितनी है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ से क्या करोगे आप, पाँच बटे अठारह का करा दोगे गुणा। अब देखो यहाँ से क्या है, क्वेश्चन में कहा है कि आपको क्या किया गया है, 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, तो ये रेलगाड़ी की लंबाई 110 मीटर और प्लेटफॉर्म की लंबाई 132 मीटर। पार करने में कितना समय लगेगा, वही समय आपको निकालना है। तो देखो 18 चौको बहत्तर, चार बार में कट जाएगा और ये हो जाएगा पाँच चौको बीस, और इसको यहाँ से देखो जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा दो, तीन और एक चार, एक और एक दो, और टाइम निकाल देंगे तो ये देखो आप क्या करो, दो से कटा दो तो दस बार में कट जाएगा और दो से कटा दोगे तो एक दो एक, और दस का भाग दे देंगे तो ये टाइम आ जाएगा आपका बारह दशमलव एक। कितना आ जाएगा, बारह दशमलव एक सेकेंड आपका राइट आंसर आ जाएगा। कितना राइट आंसर आ जाएगा, बारह दशमलव एक सेकेंड आपका राइट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। चलिए आप लोग इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और हम उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छी Train चला पा रहे होंगे। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लग रही है आप लोगों को क्लास है, और आप लोग कितने कितने मित्रों को क्लास शेयर कर रहे हैं, इस चीज़ का विवरण भी आज आपको कमेंट के माध्यम से बताना है। जितने भी, जैसे आप लोग पाँच मित्रों को भेज रहे हो तो लिख दीजिए पाँच, जो चार मित्रों को भेज रहा है तो चार, जो दस लोगों को भेज रहा है दस लिखिए। यानी कमेंट करके बताइए आप लोग जल्दी जल्दी कितने कितने मित्रों को आज आप क्लास शेयर करेंगे। और आप लोग अभी बताइए कि आज आप कितने, अभी तक किया है तो ठीक है, नहीं किया तो आज बताइए कि कितने लोगों को आप शेयर करेंगे। सब लोग कमेंट करके बताएंगे और हम समझेंगे, तब आप जब शेयर करोगे तभी तो हम अब समझ पाएंगे कि आप लोग कितना हमारा सहयोग कर रहे हैं। जल्दी जल्दी जितने भी लोग देख रहे हैं तो सब बताइए, जो लाइव नहीं देख रहे हैं बाद में देख रहे हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि आप लोग जो है climax academy से इस Train का टॉपिक कितने लोगों को शेयर कर रहे हैं। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं। एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक सौ सौ मीटर लंबे पुल को पार करने में 10 सेकंड का समय लेती है। रेलगाड़ी की लंबाई मीटर में ज्ञात करें। आरआरबी एएलपी 2018 यानी असिस्टेंट लोको पायलट यानी Train चलाने वाली जो नौकरी होती है उसी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए ध्यान से देखिए, आपको बताते हैं उसका क्वेश्चन। तो यहाँ से एक ही फार्मूले से आपका Train खत्म हो जाएगा। तो फार्मूला क्या बनेगा, V बराबर D अपॉन T। Formula बनेगा V बराबर D अपॉन T। तो यहाँ से देखिए चाल कितनी है आपको, 90 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ से क्या करोगे आप, पाँच बटे अठारह का गुणा करा दोगे। अब देखिए क्या क्वेश्चन में कहा कि 110 मीटर लंबे पुल को पार करने में, तो देखो Train की लंबाई 110 मीटर लंबा पुल है ना, तो यहाँ से क्या करेंगे, पुल की लंबाई 100 मीटर है सॉरी, और Train की लंबाई एल मान लोगे, पार करने में लगा समय 10 सेकंड का, तो ये हो जाएगा अठारह पंचे नब्बे, पाँच बार में कट जाएगा, और पाँच गुणा पाँच पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस गुणा दस कितना हो जाएगा, दो सौ पचास बराबर सौ प्लस एल। तो यहाँ से 250 में 100 घटा दो, कितना आ जाएगा, 150। यानी Train की लंबाई जो है आपकी कितनी आने वाली है, 150 मीटर आपको Train की लंबाई आने वाली है। चलिए आपका ऑप्शन नंबर डी क्या है, सही है। आप लोग इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, और आपको छोटे-छोटे क्वेश्चनों के माध्यम से हम Train की उस शिखर तक ले जाएंगे जहां पे आपको बहुत मज़ा आने वाली है और आपको बहुत सारा Train पढ़ाएंगे। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिए। एक 150 मीटर लंबी Train चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलते हुए किसी प्लेटफॉर्म को 42 सेकेंडों में पार कर लेती है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है? आरआरबी एएलपी 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब ध्यान से देखिएगा, एक ही फार्मूले से, तो फार्मूला आपको वही बना लेना है। फार्मूला आपका है क्या, V is equal to speed is equal to distance upon time. Speed is equal to क्या है आपका, डिस्टेंस अपॉन टाइम है। तो देखो आपको चाल दी गई है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहाँ से क्या करोगे आप, पाँच बटे अठारह का करा दोगे गुणा, पाँच बटे अठारह का गुणा आप लोगों ने करा दिया। अब देखिए 150 मीटर लंबी एक Train है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई निकालना है तो उसको क्या मान लोगे आप लोग, एक्स मान लेंगे, और पार करने में जो समय लगा है वो समय लगा है आपको 42 सेकेंड का। तो ध्यान से देखिएगा, 18 से कटा दो तो अठारह तिया चौवन, तीन बार में कट जाएगा, और 5 का जब 3 से गुणा कराओगे तो 15, और 15 का जब आप 42 से गुणा कराओगे तो 15 दूनी 30 का जीरो हो जाएगा, हासिल आया 3, और 15 का जब 4 से गुणा कराओगे 15 चौको 60, और 60 में जब आप तीन जोड़, सॉरी 60 में 3 जोड़ दो कितना हो जाएगा तिरसठ, तो 630।
बराबर 150 प्लस एक्स। तो देखो अगर 600 में आप क्या करोगे, आपको 600 में अगर आपको क्या करना है, 600 में अगर आप 150 घटाओगे तो 450 बचेगा, 30 और जोड़ दो तो 480 हो जाएगा, यानी 480 मीटर आपके प्लेटफॉर्म की क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, 480 मीटर आपको प्लेटफॉर्म की लंबाई मिल जाएगी। ध्यान से देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ते हैं, आपको और सिखाते हैं छोटे-छोटे कंसेप्ट के माध्यम से एकदम नए क्वेश्चन जो आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम में आए हुए हैं। और हम बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ाने का उद्देश्य ये है ताकि आप अच्छे-अच्छे क्वेश्चन सीख जाएं। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। एक Train 375 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार कर लेती है। यदि Train की रफ्तार 70 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो Train की लंबाई क्या है? आरआरबी एएलपी 2018 में आया हुआ आपका क्वेश्चन है और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, आज के लिए इतना पर्याप्त है और आपको कल पढ़ा देंगे। तो ध्यान से देखिएगा सब लोग, लास्ट क्वेश्चन, V बराबर D अपॉन टी, क्या है फार्मूला, V बराबर D अपॉन टी। तो यहाँ से देखिए Train की आपको रफ्तार दी गई है 70 किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहाँ से क्या करोगे आप पाँच बटे अठारह का करा दोगे गुणा। अब दूरी में क्या करेंगे, जब Train प्लेटफॉर्म को पार करेगी दोनों की लंबाई को जोड़ देंगे। 375 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को, यानी Train की लंबाई x है, 375 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है और इसको पार करने में आपको Train समय ले रही है 27 सेकेंड का आंसर। तो यहाँ से देखो नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, तीन बार में कट जाएगा। अब देखो यहाँ से क्या करोगे आप, गुणा कराओगे दो से भाग दो तो कितना आ जाएगा 35, और ये देखो तीन का यहाँ गुणा कराओ तो पाँच तिया पंद्रह। अब देखो पंद्रह गुणा पैंतीस आपको करा देना है, तो ध्यान से देखिएगा पंद्रह गुणा पैंतीस कराओगे तो पंद्रह पना पचहत्तर की पाँच, हासिल कितना आ जाएगा सात आ जाएगा, और पंद्रह तिया पैंतालीस और पैंतालीस सात कितना हो जाएगा आपका बावन हो जाएगा। तो पाँच सौ पच्चीस में से आपको कितना घटाना होगा, एल प्लस तीन सौ पचहत्तर। तो बस यहाँ से आपको क्या करना है, माइनस कर देना है। तो ध्यान से देखिए कितना आ जाएगा, जब आप यहाँ से माइनस करोगे तो आपका आएगा कितना 150, कितना आ जाएगा 150 आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से देखो 150 आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगी आपकी Train की लंबाई हो जाएगी 150 मीटर, क्योंकि 350 में अगर ये डेढ़ सौ जोड़ देते हो तो आपका 500 हो जाता है, पच्चीस सौ जोड़ दो तो पचहत्तर हो जाएगा, यानी एक सौ पचास आ जाएगा। ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, राइट आंसर है। चलिए आज के लिए इतना पर्याप्त है, आगे Train आपको कल पढ़ा देंगे, क्योंकि धीरे धीरे जब हम चीज़ें पढ़ेंगे तभी हम बहुत अच्छा सीख पाएंगे। तो आप लोग डेली हमारे साथ जुड़े रहिएगा और हम आपको पढ़ाते रहेंगे Train, और Train के बाद आपका स्टार्ट होगा एडवांस मैथ का टॉपिक, समझ रहे हो ना। तो आपको advance math plus arithmetic math पूरी एक से दो महीने में सिखा देंगे। तो अब जो है हमारी डेली क्लासें चलेंगी और हम आपके साथ रहेंगे। बहुत जल्द आपकी ऑफलाइन क्लासें खोली जाना है और जो आपके नए भाई बहन हैं जिन्होंने बारहवीं की है या जिन्होंने अभी तक कंपटीशन नहीं पढ़ा है, तो climax academy टीम ये चाहती है कि ऐसे छोटे-छोटे बालकों को हम एक नई दिशा और नई राह में बहुत ऊंचाई तक जो हमने ले जाने का लक्ष्य देखा है तो उस लक्ष्य में उनको शामिल करिए। और हम ऐसे लड़के और लड़कियों को इस प्रकार से पढ़ाएंगे कि जो आपने चार साल में किया है, यहाँ वहाँ भटकने से अच्छा है वो आपको हम छः से आठ महीने में करके दिखलाएंगे, जिसका रिजल्ट आपको छः से आठ महीने में दिखने लगेगा। तो आप लोग ऐसे छोटे भाई बहनों को हमारी climax academy के बारे में बताइएगा कि climax academy जो आपकी ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन भी आपके साथ है। तो चलिए आपसे कल मिलते हैं और जब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।